हाथों में सौबते हैं, चाहते हैं खुदा, तुशिफा देना खुदा, प्रभू वो भाई जब रोज खुदा निस्वार्थता के साथ जुड़ जाते हैं प्रभू, चाहते हैं की बेहन की शादी के लिए इंतजाम करना, घर में करजों को खतम करना, दुकान पे अनुग्र करना, पैसों पे परकत देना, खुदा आज कल्यार को इस परिवार पे ठहरा देते हैं, येश्यू के नाम से प्रात्ता मांगते हैं, आमेन, खुदा, चाहते हैं प्रभू, तू प्रभू, इस जोड़े को साथ में लाना, खुदा, प्रभू, ये तेरी महिमा के लिए इस् भाई के दिल को नमर और हलीम करना, प्रभू, ये शुरसी, प्रभू, वो वापस लोटाएं, खुदा, इनकी मपी पापा के घर पे प्रभू, तेरी आशीश और बरकत को बोलते हैं, खुदा, प्रभू, जब बन रहा हैं, खुदा, हर चीज में खुदा, तू प्रभू, स झीच की नहीं, वो, तू चाहें, सिर्फ भलाई, मेरे जीमत में सरा, सिर्फ भलाई, इस बात को थाम लीजिएगा, सिर्फ भलाई, है तेरी मर्दी है तेरी मर्दी चाहते आने वाले दिनों में ये भी एक प्रातना योधा बने खुदा प्रत्वी के गहरे स्थान उसी के हाथ में है और पहाडों की चोटियां भी उसी के हाथ में है यकीन मानिएगा इस बात का बहुत विश्वास के साथ इस बात को आपके जीवनों में बोलना मांगता हूँ कि वो पहाडों का और गहराईयों का परमेश्वर है जब आप अपने जीवन में उच्चाईयों पर हो तो भी आपका परमेश्वर वही होना चाहिए और जब आप अपने जीवन की गहराईयों में सबसे लोइस्ट पॉइंट पर हो कभी कभी इस बात को अपने से अलाइदा मत होने दीजेगा मत कहिएगा खुदा कि मैं आज इन परेशानियों में हूँ मैं आज अपनी नजरे उन लोगों पर उन भाईया पर उन भावी पर उन फलाने पर लगाऊंगा कहना कि नहीं खुदा तू ही पहाडों का तू ही तरायों का परमेश्वर है और तेरी इच्छा मेरे लिए भलाई की है कहने लगा समुंदर उसी का है और उसी ने उसको बनाया है और स्थल भी उसी के हाथ का रच्चा है कहना लगा आओ हम जुक कर उसको टंडवत करें वो राजाओ का राजा हर एक महीमा के आदर के योग है अगर आज चाहते हैं मैं नहीं जानता आप किस अवस्था में प्रातना कर रहे हैं आप अपनी जॉब पर हैं अपने घरों में अपने ड्रॉइंग रूम में बैठे हैं अगर आज आज आप चाहते हैं कि वो आज तक्त उसका विराजमार हो आपके घर में आपके परिवार में, तो आज का वच्चन कहता है, आओ, हम चुक कर, चुक कर, उसका डंडवत करें, जब चाहता हूँ, आज आज इस काम को हो जाने दीजएगा, आज अपने मैं को मार कर, चुक जाईएगा, जब जाईएगा, कहिएगा कि, हुद आज तुछ और अबद से लेके अबद तक का परमेश्वर तू ही है तू ही है और तू ही रहेगा आज खुदा आपसे कुछ बोलना चाहता है वो ऐसे आके नहीं बात करने लगेगा आपसे खुदा हमेशा वचन से बात करता है और आप